ससुराल छोड़ मायके में बसी कामचोर बहू। गोपी आंगन में बनाए मिट्टी के चूल्हे पर सूखे पत्ते झोंक कर खाना बना रही थी, तभी पंडित जी आते हैं।
अरे जय गोपाल जी की गोपी बहन, <laughs> कैसी हो?
<coughs> अरे पंडित जी पधारिए ना। अम्बी बेटी पानी लाकर दो पंडित जी को। जी माँ लाती हूँ।
अरे इतनी कड़ी धूप में चूल्हे पर रोटी क्यों सेक रही हो? वैसे ये उम्र आपकी रोटियां पकाने की नहीं बल्कि पोते पोतियां खिलाने की है। अरे भाई सूरज का विवाह कर दीजिए और घर में बहू ले आइए।
आप ही कोई अच्छा सा रिश्ता देख दीजिए पंडित जी, बस बहू आकर मेरा घर संभाल ले और दो टाइम की रोटी पानी मिल जाए। मुझको इस बुढ़ापे में और क्या चाहिए। भगवान की कृपा दया से हर सुख सुविधा देंगे बहू को। ये सोचकर आप चिंतित मत होइएगा कि उसे भी चूल्हा फूंकना पड़ेगा। गैस चूल्हा, एसी, फ्रिज सब लगा है अंदर घर में। ये तो मैं अपने मन से मिट्टी के चूल्हे पर खाना बनाती हूँ। गांव देहात की याद ताजा हो जाती है। गांव छोड़कर कमाई धंधे के चलते अब हम तो परदेश में बस गए हैं, मगर बहू ऐसी चाहिए जो शादी के बाद मेरे घर परिवार की होकर रह जाए। पंडित जी गोपी को कुछ लड़की की तस्वीर दिखाते हैं जिसमें से वह पूजा को पसंद करती है और दोनों परिवारों में बात पक्की हो जाती है। लेकिन गोपी जहां कामकाजी बहू ढूंढ रही थी, पूजा उतनी ही कामचोर मिजाज की थी जो मायके में एक तिनका भी टस से मस नहीं करती थी। अब शादी का दिन निकल जाता है, धूमधाम से सूरज और पूजा के फेरे पड़ जाते हैं। इधर खुशियां मनाते हुए सास गोपी ससुर किशन से कहती है, चलो जी अब घर में बहू आ जाएगी तो बहू के हाथों की चैन की रोटी खाएंगे दोनों बूढ़े बुढ़िया।
हाँ भाग्यवान, अब तो बहू के आने से जो भी खाने की इच्छा थी पूरी हो जाएगी।
माया और दिलीप दोनों आंसुओं से बेटी की विदाई करते हैं।
<laughs> अरे जा मेरी बच्ची, सदा खुश रहना।
<laughs> मम्मा। Don't cry my baby, चिंता मत करो, मम्मी डैडी जल्दी तुमसे मिलने आएंगे। चलो अब आंसू पोंछ लो वरना मेकअप खराब हो जाएगा। इसी के साथ बहू विदा होके ससुराल आ जाती है, जहां सास आरती उतारती है। आओ बहू रानी, अब तुम आ गई हो तो मैं तो जिम्मेदारी से मुक्त हो गई हूँ। आज से ये ससुराल तुम्हारा है, सारी जिम्मेदारी तुम्हें सौंप रही हूँ। काम की बात आते ही बहू के मुंह पर बारह बज जाते हैं। वो हल्के से बोलती है, जी माँ जी, स्वागत के साथ ही कामों का बोझा लाद दिया, जैसे मैं बहू नहीं कांताबाई हूँ। झाड़ू वाला समझा है क्या? गुस्से में बहू दिल के अंदर ही अंदर बड़बड़ करने लगती है। तभी ननद अम्बी कहती है, अरे भाभी आप तो पसीने में नहा गई हैं, चलिए हम आपको कमरा दिखाते हैं, लहंगा बदल लीजिए। जी ननद जी। कमरे में आने के साथ ही बहू किसी अलसियाए गधे की तरह सो जाती है। थोड़ी देर बाद सूरज कमरे में दाखिल होता है।
पूजा, पूजा, अरे उठो ना, लगता है थक के सो गई।
सवेरे सूरज की किरण फूटते ही ननद दरवाजे पे आती है। अब भाभी, ओ भाभी, नहा धो के बाहर आ जाओ। उफ, ये कौन सुबह सुबह चेचे पेपे कर रहा है? कितनी मस्त नींद आई थी एसी में। किच किच बाजी करते हुए बहू तैयार होकर किचन में आती है। आ गई तुम बहू, ये लो ये लो, गुड़ चावल से चूल्हा पूजन करो। जी मम्मी जी, हो गया। चलो अब अपनी पहली रसोई में आलू पूरी पुलाव और मीठे में एक दो किस्म की मिठाई बनाना। और गर्मी का मौसम है तो थोड़ा बूंदी का रायता, आम पन्ना और दही भल्ले भी बनाना। साहस का दिया ऑर्डर सुनकर कामचोर बहुरानी जलकर कोयला हो जाती है। हाय राम, इतनी गर्मी के मौसम में मुझे तो यहाँ खड़ा भी नहीं हुआ जाएगा। इतनी सारी वैरायटी बनाने में मेरी तो हवा पंक्चर हो जाएगी। तभी ननद को रसोई में से जाते देखकर वो रोक लेती है। ननद जी जरा सुनिए तो। जी भाभी। जरा मेरा हाथ बटा दीजिए। जी बिल्कुल भाभी। हे भगवान, मेरे चमकीले प्यारे नाखून आटा गूंथने में टूट जाएंगे। कुछ सोच पूजा। तभी पूजा को तरकीब सूझती है। ननद जी आप पूरी का आटा तैयार कर दीजिए और आलू उबाल दीजिए, मैं जरा अभी आई, आपके भैया आवाज लगा रहे हैं। इसी बहाने से पूजा कमरे में आकर एसी की हवा खाने लगती है। हाय, अब जाके राहत मिली है, वरना उस सड़ी गर्मी में आलू की तरह उबल गई थी मैं तो। लेटे लेटे पूजा सो जाती है। इधर पसीने में लथपथ ननद अकेले ही रसोई में लगी थी। इतनी देर हो गई है भाभी को गए, पता नहीं कहाँ रह गई। तभी पूजा किचन में वापस लौट आती है। अरे वाह ननद जी, आपने आलू पूरी बना दी, चलो अब जाओ जाके मिठाई मैं बना लूंगी। बस एक बार सासू माँ को भेज देना, नमक मिर्च चख लेंगी। जी भाभी। ननद के जाते सास रसोई में आती है, तभी चक्कर खाने का नाटक करके बहू बोली, अरे बहू क्या हुआ तुझको? पता नहीं माँ जी, सब कुछ गोल गोल घूम रहा है, दिल भी बेचैन हो रहा है और दम भी घुट रहा है। लगता है तुझको गर्मी लग गई है बहू, जाके आराम कर, मिठाई मैं बना लूंगी। जी धन्यवाद माँ जी। इस तरह काम से बचने के लिए बहू ननद के साथ साथ सास से भी चाल पट्टी खेलती है और कमरे में आके कुंडी लगा के मस्त फैल कर सो जाती है। हाय देखो तो मेरा मेकअप धुल गया, थोड़ा टचअप कर लेती हूँ। एसी में बैठे मेकअप करते करते वह गुनगुनाने लगती है। जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई और जून जुलाई, सासू सारा काम करे बहू रानी खाए मिठाई। ठाट तो मेरी है। इधर बहू के मन में लड्डू फूट रहे होते, उधर सास ननद के सामने उसकी पोल खुल जाती है। माँ आप इतनी गर्मी में क्यों खड़ी हो किचन में? अरे तेरी भाभी की तबीयत बिगड़ गई थी, आलू पूरी बना दिया है, मिठाई मैं बना देती हूँ। माँ खाना मैंने बनाया है, भाभी ने नहीं। अच्छा तो बहू ने मेरे संग चाल खेली, इसे तो मैं लाती हूँ लाइन पे। गोपी बहू को बहुत सुनाती है। अब गर्मी में मुंह टेढ़ा करके बहू बिनक कर गर्मी और पसीने में खाना बनाकर खिलाती। इसी तरह से दिन गुजरते हैं।
ये भगवान, ससुराल नहीं हो गया कि बवाल हो गया है। गर्मी में मर मर के खाना बनाओ, इससे अच्छा मैं मायके चली जाऊँ, काम से बचूँगी। पूजा कॉल करके अपनी माँ को झूठ मूठ की बातें करती है। माँ, <laughs> तुम्हारी बेटी सूख कर कांटा हो गई है। ये लोग मुझसे दिन रात काम करवाते हैं। तुम मुझे विदाई करवा के ले जाओ आकर। इनकी ये मचाल, तू रो मत, मैं आती हूँ। कुछ घंटों में माया बेटी के ससुराल में धमक जाती है और उसे ले आती है।
भाग्यवान पूजा सिर्फ़ तुम्हारी बेटी नहीं, बल्कि उस घर खानदान की बहू है।
कूड़ेदान में गया उनका खानदान। देखना जरा मेरी बच्ची का फूल सा खिला खिला चेहरा कैसे मुरझाया हुआ है। अब मैं उसे गर्मी का मौसम गुजरने तक नहीं जाने दूँगी। ये सुनकर पूजा का मन खुशी से फूल जाता है। चलो अब मुझे रोटियाँ नहीं बेलनी पड़ेंगी। कुछ दिन मायके में मज़े से रहूँगी, खाऊँगी, फुल ऐश करूँगी। पूजा अपना सामान लेकर कमरे में जाकर ठाट से पलंग पर पसर जाती है। इधर शाम को सूरज काम से आकर पत्नी को ढूंढता है।
पूजा पूजा कहाँ हो तुम?
बहू तो अपने मायके गई है बेटा, समधन जी आई थी लेने।
माँ आपने जाने ही क्यों दिया? आपकी तबीयत ठीक नहीं है, मैं लेके आता हूँ। रहने दो बेटा, दो चार दिन में आ जाएगी बहू।
लेकिन मायके का सुख भोगने के बाद भला कौन सी बहू गर्मी में रसोई में पाव डालना चाहती है? पूजा का भी हाल इस तरह का ही हो जाता है। वो सारा दिन अपने कमरे के पलंग पर पड़ी रहती है और अपनी माँ के आगे चटोरों की तरह बैठे बिठाए खाने पीने की फरमाइश जताते रहती है। उफ, आज तो टू मच गर्मी है मम्मी। ओ मम्मी, क्या है पूजा, जरा मुझे एक गिलास ठंडा जूस ला दो, गला सूख रहा है। लाती हूँ। इसने तो आलसी गधे को भी पीछे छोड़ दिया है। काम चोरी में महारानी को सब कुछ बैठे बिठाए चाहिए, मैं यहाँ गर्मी में लगी रहूँ। काम छोड़कर माया जूस बनाकर बेटी को कमरे में देती है। ये क्या माँ, मैंने जूस कहा तो वही लाई हो, कुछ चिप्स भी ले आती ना। पूजा, तू क्या हाथ पैर में मेहंदी लगाकर बैठी है? अपना भी थोड़ा हाथ पैर चला लिया कर, सारा दिन दही की तरह कमरे में जमी रहती है। ये नहीं कभी एक गिलास सरका लूँ, झाड़ू ही मार लूँ, तू तो मायके में आकर बसी गई है। महीना हो गया तुझको, अब तुझको अपने घर द्वार में जाना चाहिए। अपनी माँ का फटकार भरे टोन में बोलना पूजा को नीम के जितना कड़वा लग जाता है। मैं अपने ससुराल में कितनी काम चोरी करती थी, और तो और सबको जला हुआ खाना खिलाती थी, फिर भी किसी ने ऐसा नहीं बोला। सच्ची में शादी के बाद बेटी मायके में मेहमान रह जाती है। मेरी गलती थी जो मैं मायके में आके बस गई। माँ ने आज जता ही दिया। ये सोचकर पूजा की आँखें नम हो जाती हैं, तभी उसका पति सूरज आ जाता है। पूजा गले लग जाती है। सूरज, तुम आ गए, मुझे ही लेने आए हो ना?
नहीं पूजा, बल्कि माँ पिताजी ने मुझे ज़बरदस्ती भेजा है। उनको लगता है कि तुम्हारी खुशी तुम्हारे मायके में बसने में है, इसलिए।
नहीं सूरज, चलो अपने घर चलते हैं, अब वही हमारा परिवार है। पूजा अपने पति के साथ ससुराल लौट जाती है और एक अच्छी बहू का कर्तव्य निभाते हुए अपना ससुराल संभालने लग जाती है।